याद रखिए जितनी तन्खा मिल रही है उतना जो ब्यक्ति काम करता है वो जीवन भर्मोंकर रहता है लेकिन जितनी तन्खा मिल रही है उससे दुगना जो ब्यक्ति काम करता है वो एक दिन वो खुद ही मालिक बन जाता है वो ही मालिक बनता है क्योंकि भगवान केते हैं तुझे जितनी तंखा मिल रही थी तुने दुगना काम किया अब तेरे तुझे फल भोगने की जरूवत है इसलिए जा मैं तुझे ही मालिक बनाता हूं और आप भारत के अद्योग पतियों को देख लीजिए दीरुबाई अम्मानी टाटा विर्ला ये खांसे सब हमारे और आप मैसी थे आज इतनी बड़ी उचाईयों पर क्यों पहुंचे हैं क्योंकि उन्होंने काम के प्रती इमांदारी निभाई जिदी आप काम के प्रती इमांदार रहोगे जिस काम को कर रहे हो तलीन तासे करिए ऐसा करिए कि उसमें आपको कोई हाथ ना पकड़ सके लोग कहें कि वावा काम तो ये करता है एक दिन आपको सबलता जरूर मिलेगी और महाराज आप मजबूरी वस या केवल धन के लालच में समय पास करने के लिए काम करोगे तो मालिक को तो दोका दे सकते हो वो सब का मालिक बैठा उसको दोका कैसे दोगे वो कहेगा तुने जो तुझे धन दे रहा था जो तेरे परिवार की जरूरतों को पूरा कर रहा था जो तेरे उदर की पूरती कर रहा था जब तू उसका नहीं हुआ तू मेरा क्या होगा इसलिए तुर को तो नरकों में जाना ही पड़ेगा इसलिए इमानदारी से काम करिए